हाई गाइज, सिनेमेंटिक रेक्शन्स के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आज की वीडियो में हम दफास्ट एंड फ्यूरेस टोके डिफ्ट मोवी की स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो थर्ड इंस्ट्रॉल्मेंट है इस फ्रेंचेज का और इसे डारेक्ट किया है जस्टिन लीन ने और इसमें लीड में है लोकास बलेग, संग केंग, ब्राइन टी, नेटली केली, बाव वो जैसे स्टार्स इसके पहले पार्स की वीडियो हमने बना रखी है अगर आपने अभी तक उने देखा नहीं है, तो मैंने उनकी लिंक डिस्क्रिपिशन में दे रखी है, आप आसे उसे देख सकते हो तो शुरात करते है इस मोवी की, इस मोवी की शुरात होती है व्योईस में जाम इस काहनी की लिड़ को देख सकते है, जिसका नाम है शौन बॉस्वेल आज उसका कॉलिज का पहला दिन है, और यहाँ पर एक लड़की उसके गाड़े को देखके फ्लेट हो जाती है अब यहाँ वो लड़की सिंगों कहते है की तुमारे गाड़ी कितनी प्यारी है तो शौन कहता है की गाड़ी चलाने往ा भी बहुत प्यारा है इनकी बातों की बिच, यहाँ पर उस लड़की का बोईफरेंड आ जाता है, क्ले अब वो वहाँ उसे कहता है कि तुम मेरी बंदी से बात कर रहा है चुपचाप अपने खटारा यहाँ से लेके निकल जा वरना अगर मेरी सटर गई तो मैं तुझे छोड़ूगा नहीं यहाँ शोन कहता है अगर लड़ने का इतना ही शोक है तो गाड़े से क्यों नहीं लड़ता अब यहाँ इन दोनों की बीच एक मज़दार रेस होती है पूरे कोलेज में एकसाइटमेंट बढ़ जाती है सबी लोग चलाने लगते है और इसी दुरान इनकी बीच में एक तगड़ी रेस होती है अब वो लड़की कले के साथ होती है क्योंकि वो लड़की उसकी गर्फ्रेंट सी अब शोन को गाड़े भागाना काफी पसंद था और उन्हें रेपेर भी करना इसलिए शोन अपने खटारा गाड़ी से खले की गाड़े को बरावर की टकर दिता है लेकिन यहाँ पर हम लोटिस कर सकते है कि शोन को अपने गाड़े को ड्रिफ्ट करने नहीं हा रहा है इसलिए वो अपने गाड़े से कई बार रास्ते की चुजों से टकर रहा है इस रेस को जितनी के लिए शोन एक शोटकट रास्ता चुनता है लेकिन उस रास्ते में एक गर था इसलिए वो उस गर में से अपने गाड़ी निकलता है और जितनी वाला होता है तभी वो अपने कंट्रोल खोड़ बेचता है और इसे दरण दोनों की गाड़े का एक एकसेडेंट हो जाता है और इसमें दोनों की गाड़े तूट जाती है अब ये बात जैसे इनकी कोलेज में पता चलती है तो इन पी लीगल एक्शन लिया जाता है यहाँ पर इनका चेरा देखने लाइक था खास करके शोन का जिसके नाक और दाथ दोनों तुटे हुए लग रहे थे अब शोन को प्रिंसिपल के ओफिस में बुला जाता है यहाँ पर एक पॉलिस ओफिसर भी है वो ओफिसर शोन को कहता है तुमने एक गारे का एक्सिडेंट किया है और वो लोग तो अमिर है कैसी भी करके बच जाएंगे तो सुलिपे तो किसी ना किसी को तो चड़ना ही होगा तो क्यों ना तुमें चड़ाय जाए अब यहाँ पर शोन की मौम आ जाती है शोन की मौम पॉलिस ओफिसर से कहती है कि हम इस शहर में नए है और हम यहाँ पर किसी को भी नहीं जानते है लेकिन जब भी हर्जाना होगा हम उसे भरने के लिए तयार है अब यह सुनके वो अफिसर शोन को छोड़ देता है अब भाराते ही शोन की मौम शोन से कहती है कि अब तुम यहाँ पर नहीं रोगे मैं तुम्हें तुम्हेरे पापा के पास भेज दूंगी अब अगले सिन में हम देखते हैं कि शौन टोकी के लिए निकल पड़ा है अब हमें यह एक खुबसरत नजारा दिखाया जाता है तोक्यो का अब शौन पोज आता है अपने पापा के घर पे शौन को देखकर उसके पापा खुश नहीं लग रहे थे वो उसे कहते कि मुझे लगा कि तुम कल आने वाले हो खेर अमेरिका और जपान के टाइम में फरक है इसलिए मुझे पता नहीं चला तभी शौन कहता है इट्स ओके गल्तिया तो सबसे होती ही रहती है अब इनके बाचित से हमें पता चलता है कि शौन के पापा आर्मी में थे अगरे सुब हम देखते है कि शौन के पिता ने शौन का ओधर के ही बड़े से कोलेजी में उसका एड़मिशन करवा दिया था अब स्कुल की डेस पेन कर शौन सिधा पहुझ आता है टोक्यो शयर की सेर करने वो गुमता फिरता फाइनल अपने कोलेज में पहुझ आता है अब उसे अपना क्लास दोनने में थोड़ा टाइम लगता है लेकिन आखिर में वहाँ पहुझ आता है उसकी टीचर उस पे जप शूज निकलने को कह रही है। वाक uniquely यान्य शूज ज hospitalized जपन्मों में इस स्कुल की शूज पहने जाते है रेगिला शूज नही, अब क्लास के घते ही ठाइम माता हे लुंच ब्रेकता, जिया बच्चे अपना खाना खा सारे चीज़े हैं जो भी चाहिए बस मुझसे मांग लेना शोन कहता है मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं तुमसे कुछ खरीच सकूँ और प्लिज मुझे थोड़ा अकेला छोड़ दो अब ट्विंकी अपने बेक से एक स्टेरिंग निकलता है उसे देखके शोन कहता है कि क्या त इसमें से ग्रिन कार निकल कर आती है जिस पर हलक का मुका बना हुआ है यह गाड़ी ट्विंकी की है अब ट्विंकी उसे कहता है कि इस गाड़े पर मैंने काफी मेहनत की है इसमें इतनी तेजी है कि अगर तुम रेस करोगे तो जित जाओगे अब इसी के साथ शोन और केशी अब यहापर दोनों की बिच बातों की थोड़ी गर्मा गर्मी हो जाती है और डिके शोन को गाईजन कहता है इसका मतलब शोन को पता नहीं होता इसलिए वो उसे कहता है कि जैपानी में क्या बात कर रहे हो हिमत है तो इंगलिश में बात करो शोन कहता है कि हिमत है तो मुझसे रेस लगाओ अब इनकी बाते हान भी सुन रहा था जो डेके का बिजनस पार्टनर है अब या शोन के पास रेसिंग करने के लिए गाड़े नहीं होती है तब ही हान उसे अपने कार देता है अब यहापर ट्विंकी कहता है कि यह हान की फेवरेट गाड़ी है और यह ह पाएगी अब डेके आने की ड्रिफ्ट की अपने ड्रिफ्ट की सारी कलाय दिखाता हुआ बिल्डिंग के बेस्मेंट से सिधा टोप पर जाने की कोशिश करता है अब जैसे इस मोवी की शुरात में दिखाया था सेम वैसा शुन के साथ इधर भी होता है और उसे आपर भी दबे होने की वज़े से वो उसके साथ वह से चली जाती है अब हान की गाड़ी पूरी तूट चुकी थी इसलिए हान शुन को कहता है कि शहर छोड़के मत जाना अब घर जाने में देरी हो जाने की वज़े से शुन की पिता उस पे बहुत चिलाते है अब वो उसे पूछते कि आखिर तुम कहा गई थे तो शोन कहता है कि मेरे एक्ष्रा क्लासिस थी इसी वज़े से देर हो गई कल से मैं लेट नहीं आओंगा अब अगले जिन स्कुल खत्म हो जाने के बाद हान उसका बाहर इंतजार करता है तभी शोन कहता है तुम टेंशन मत लो मैं तुम्हारे सार अने के लिए शोन को बाद टंब में भेश देता है अब वहाँ पर बहुत सारे लोग नहा रहे थी यहां शोन एक मोटा आदमे से पेसे मंगता है तो वो आदमे उसे सिदा भार फेक देता है फिर भी शोन हार नहीं मनता और आखिर में उस आदमे से पेसे लेके आ जाता है और लाकर सिदा हान को पकड़ा देता है, अब यह हान को लगता है कि यही वो आदमी है जो मेरा काम कर सकता है, अब ऐसे करते-करते बहुत दिन बिज आते है और इसी बिज हान शोन्द से एक और बात कहता है, अगर टोक्यों में कोई भी गाड़ी 120 की रफटार से तेज चला तो पूलिस उसे कुछ नहीं करते क्योंकि पूलिस जानती है कि इसका पिचा करने से हमें कुछ नहीं मिलने वाला और ये पकड में आने वाला को भी नहीं है इसलिए अगर तो लुँँ हो से स्टीजल हो पुछ आर्य ऑप पहरा और तुम सबसक्तूरまだ आपर एक लाल गाड़ी है उसे देखके शोन कहता है वाउ क्या मस्थ गाड़ी तो हां कहता है कि ये गाड़ी तुम्हारी लिए मतर कहन को हए तुम्हारे पास एक गांड़ी होनी एक दिन जब वो घर लोटता है तो अपने पिता को उनके कार रेपरिंग करते हुए देखता है तो वो उनसे पुछता है कि क्या आपने कभी इस कार का ड्राइव किया है तो उसके पिता कहते हैं नहीं कभी मौका नहीं मिला लेकिन अगर कभी मौका मिला तो इसे जरूर ड्रा लड़ाय रोखने के लिए श醉न पहुझ आता है और वह टुम्हें कुछ कहना है तो मुझे ख़राब एरपोर्ट दिया है पर इसा करती हुए निला देख लेती है और उसे कहती है कि इन आदमें के मूँ मत लगो ये अंडरोडर माफय से जुड़े हुए है और अपने भलाई चाहते हो तो इसे दूर रहो अब शाम कोशोन मिलता है हान से और उसे कहता है कि तुम तो काफी अच्छी तरह से ड्रिफ्ट को जानते हो तुमने कभी डिके के साथ रेस्क क्यों नहीं की हान उसे कहता है कि गाड़े चलाना मेरा शोक है मैं इसे मेरे फाइदे के लिए इस्तमाल नहीं करता अगर तुम मुझे रेस करते हुए देखना चाहते हो तो वेट इन वच अब रास्ते में कुछ लड़के गाड़े चला रही है या हान शोन को अपने डिफ्टिं में हर जगा इसकी प्रेक्टिस करता है अब अपने स्किल को किस तरह से एनांस कर सकते है वो इस पर पूरा फोकस करता है यह सारे चीजी निला भी देख रही थी अब निला चाहती थी कि वो डिफ्टिंग की असली देफ्ट को जाने इसलिए वो शोन को लेके पोच जाती है टोके के पहाड़ों पर वो कहती है कि यह ऐसी पहाड़ी है जहापर सभी ने अपने लाइफ की पहली डिफ्टिंग की है मैं चुटी थी तबी यहापर कई बार आया करती थी और मैंने भी अपने डिफ्टिंग यहाँ से ही सिखी है मैं चाहती हूं कि तुम यहाँ पर प्र क notion हो जाता है डिके और वहाँ पर शोन को आते ही मारने लगता है शोन के मौजOR के मौन से कहता है किओ आकर तुम यहाँ पर क्यों आयों डिके शोन से कहता है कि मेरे दूर रहना और फिर से उसके करेब आये तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूगा जैसे ये बात निला को पता चलती है वो पोजाती है डिके से लगने वो कहती है कि मैं जानती है कि मेरे कुछ कर्ज है जिसे में बर नहीं सकती लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि मैं जिससे भी बात करू तुम उसे मारने लगो ये तुमने सहीं नहीं किया और ये बात मुझे पसंद नहीं आई डिके उसे कहता है कि तुम्हारी मा एक प्रोस्टिटूट थी और वो अमेरिका से यहाँ जपान में आई थी हमारी फेमिली ने उन्हें सहारा दिया तो तुम मेरी गुलाम हो और हमेशा मेरी गुलाम ही रहोगी इन दोने की बाद चली रही होती है तभी यहाँ पर डिके के अंकल कमाटा आ जाते हैं जिनके नाम से ही डिके सब पर हुकम चलाता है अब यहामें पता चलता है कि कमाता इशेर का सबसे बड़ा माफिया है D.K. उन्हें देख कर सलाम करता है साथ ही पेसी भी देता है और कहता है कि इस मेहने में बस इतनी ही कमाई हुई है मगर टेंशन मतलो अगले महिने इसे भी ज़्यादा कमाई होगी अब इन दोने की बाच्चित के दोरान निला वहाँ से चली जाती है और सिधा पहुच जाती है शोन के पास में अब डेकी इस बात को जानता था इसलिए वो अपने गाड़ों के लेकि सिधा शोन के अर्डे पर पहुच जाता है और यहाँ पर लड़ाई जगड़ा करने लगता है इसी बीच निला जाती है और हान, शोन और निला मोका पाती ही वहाँ से भागने लगते है और फिर हमें दिखाय जाती है इस मोई की सबसे बेस्ट कार चेजिंग जिसमें शोन को रोकने के लिए उसकी पिच्छे डिके पड़ा है और डिको को रोकने के लिए उसकी पिच्छे हान यहाँ पर तिनों जने अपने गाड़ेों को टोक्य की सड़कों पर भगा रहे थे अब इस चेज़ में हान का एक बहुत बड़ा एक्सिडेंट होता है और हान मारा जाता है अब ये देखकर डिके वहाँ से भाग जाता है और शोन भी वहाँ से सिधे अपने घर पर आता है लेकिन तकेशी भी उसकी पीछे पीछे शोन के घर पर आ जाता है और उसे मारने ही वाला होता है तभी यहाँ पर शौन की पिताजे आ जाते है और तकेशी की सर पर एक बंदुक रखकर कहते हैं कि अगर अपने जान बचाना चाहते हो तो बिना कुछ किये यहाँ से चुप चाप चले जाओ लेकिन यह जगड़ा शंत होने का नाम ही नहीं लेता तभी निला यहाँ पर कहते है कि बिके मैं तुमारे साथ चलती हूँ और ऐसा कहते है वो बिके के साथ चले जाती है अब यह बाद शौन को काफी जादा बूरी लगती है और वो उसकी पिताजे को कहता है कि अब मैं लाड़े के पीछे से एक बैग निकलता है जिसमें लाखोर उपे पड़े थे वो कहता है हान ने यह सिर्फ तुमारे लिए रखे है तुम इसका इस्तमाल सही तरीके से कर सकते हो अब उन सारे पेसों को लेके शौन पहुजाता है डिके के अंकल कमाटा के पास वहाँ पर का पता चल जाएगा की हम दोनों मैं से कोई सबसे ज़्यादा काबिल है और अगर ये रेस डिके जिता तो में शेर चोड़ के चला जाओँगा और अगर में जिता तो निलाकों में लेके जाओँगा डिके भी यहापर मौजद था वो कमाटा को कहता है की ये फाल तू लड़ बुदकता है चलो जाए एक कमता इस रेस के लिए मान जाता है अब शोण जैसे गलाज पर कि थो उसे चलता है कि हाएं की सारे जाड़या पता ही तो किसे नी तोड़ दी अब शोन और उसके सारे दोस्त मिलकर उस गाड़े का इंजिन निकालके अपने पिताजी के गाड़े में फिट कर देते हैं अब इसी के साथ शोन के पास एक नए कार रेड़ी हो जाती है और वो उस गाड़े के साथ काफी जादा प्रेक्टिस करने लगता है अपने डिफ्टिंग को टोप लेवल तक कोचाने के लिए वो पाड़ों का सारा लेता है और वहापर वो कई बार डिफ्ट करता है अब आखिरकार वो दिन आजाता है जिस दिन डिक्की और शोन का तगड़ा मुकाबला होने वाला होता है यहापर शोन के सारे दोस्त और डिके के अंकल का माठा भी मौजूद होते है अब यहापर इन दोनों की विज एक शांदार रेसिंग चालो हो जाती है अब इसी के साथ यह दोनों अपने गाड़ों को तेज भगा कर उस पार्ड से नीचे उतरने की कोशिश कर रहे होते हैं अब जो भी सबसे पहले नीचे उतरेगा इना मुसका होगा अब यहापर डिके अपने नाम को बरकरार रखने के लिए काफे ज़्यादा डिफ्टिंग कर रहा होता है और अगर वो यह रेस जिद गया तो उसे शोन को टोक्यो शेर से बाहर निकलने का मुका मिलेगा और यहाँ शोनिया चाहता था कि अगर वो रेस जिर गया तो डिके की इज़द तो निला मुहगी ही उपर से निला उसकी हो जाएगी वो निला को डिके के चंगुल से छोड़ा लेगा यहाँ पर कई बार ऐसा मुमेंट आता है कि दोनों में से एक इस पार्ट से निचे गिर जाएगा लेकिन दोनों काफी महर से और दोनों ही काफी कोशिश कर रहे थे निचे उतरने की लेकिन इधर डिके अपना बेलेंस खो देता है और पार्ट से निचे गिर जाता है आज़ाद हो यहीं पर इस मोई के एंडिंग में हमें एक रेसिंग बेटिल दिखा जाता है अब यहापर ट्विंकी भागा भागा आता है और शौन को कहता है कि कोई एक रेसर है जो तुम्हें टकर देना चाहता है शौन कहता है मेरा कोई मूड नहीं है और वेसे भी मैं कम हो जाती है तो दोस्तों यह मूवी सिधा कनेक्शन है इसलिए कंफीज मत होना की अगले पार्ट में हान कैसे बच गया तो दोस्तों यह ची दफास्ट अन्द फूरेस टोके डिफ्ट मोवी होप कि आपका हमारी वीडियो और यह मोवी पसंद आई हूँ मिलते हैं आप सेट तो सेट सेट को